जैपूर के सुनील सोनी को थेवा कला में उत्क्रष्ट कारे करने के लिए भारत सरकार के वस्त्र मंत्राले की और से राश्ट्र पुरुसकार से सम्मानित किया गया है। थेवा कला दक्षिन राजिस्थान के प्रतापगड की हस्तचिल्प कला है। यह कला करीब 400 वर्ष पुरानी है। इस कला में सोने पर अत्यंत बारीक और मनुहारी चित्रकारी की जाती है। सुनील सोनी पिछले 27 सालों से यह कारे कर रही है। यह हस्तचिल्प में थेवा कला अभूशन बनाने के लिए मुझे अवाड मिला है। और इसके लिए हमने एक थेवा कला की डांडी अरास करते हुए गुजरात राजिस्थान की जो शेली है। उसको मिक्स करते हुए एक करती बनाईती प्लेट उसके ओपर मुझे अवाड मिला है। थेवा कला एक प्राचीन डक्षिन राजस्थान की एक कला है जिसके ओपर कांच के ओपर सोने की महीन कारी-करी की जाती है। और इस कला की खासियत यह है कि यह कला की जो अभूशन बनते हैं जो भी करतिया बनती है वो कई सालों तक उसको सेकड़ों साल तक आप रख सकते हैं। खराब नहीं होती है पुरानी नहीं पड़ती है। यह कला मूल रूप से दक्षिन राजस्थान में प्रताबगड जिले की है। मैं 1995 से इस कला में आगया हूँ जब मैं 11 कलास में था। और उससे करीवन अभी तक 27 साल से जादा मुझे काम करते भी हो चुके। आवाइड मिलने पर मुझे काफी गरो में सुसरा काफी अच्छा लग रहा है। यह 27 साल की जो महिनत करी है उसके परड़ाम सुरुप इतना अच्छा सम्मान मुझे भरत सबकार द्वारा प्राप्त हुआ है।